आगे बढ़ते हैं एक और बड़ी अप्डेट के साथ नगर निकाय चुनाओ के प्रचार को लेकर भारती जिंता पार्टी का पूरा खाका तयार है सियम योगी आदितनाथ सहारनपुर से प्रचार शुरू करेंगे 24 अप्राइल को सहारनपुर से प्रचार अभियान की शुरूआत करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ शामली और अम्रोह में भी चुनाप्रचार का उनका कारिक्रम है इसके लब आप भाष्टपा के प्रदेश अद्देश बुपेंदर चौधरी संगठन की योजनाएं लोगों तक पहुँचाएंगे तो केंदर और प्रदेश सरकार की योजनाओं को लोगों के सामने रखकर नगर निकाय में अपने प्रत्याशों के लिए वोट मागेंगे ये तमाम इसका प्रदेश बुपेंदर चौधरी योगी आधितनाथ हैं जिसमें भाष्टपा के प्रदेश अद्देख शामिल हैं जिसमें डिप्टिसियम ब्रजेश पाठक शामिल हैं सहारनपुर से मुख्यमंतरी 24 अप्रेल को अपने प्रिशार अभियान का प्राणब करेंगे और गिप्टिसियम ब्रजेश पाठक गाजियाबास आज बोले हैं मुख्यमंतरी योकी आधित तनात उन्होंने का कि पहले माफिया की गिरफ्त में जकड़ा हुआ था उत्तर प्रदेश लेकिन अब यूपी में बदलाव दिख रहा है यूपी में अब कानूंगराज है आजमगर में अब डर नहीं है प्रयागराज में अब माग और कुम मेला लग रहे हैं ये बातें यूपी प्रदेश के कारिकर में ने कहीं है आज इसी हम जो किना करता था कि हम इसका कोई दोस्टे नहीं है लेकिन कि नौ दस वर्षपूर जब द्रहानमत्री मोदी जी के मेत्रुत्यों में देश की बाद को और आई कि एक नई आसा और नई आतंसाओं के साथ पेश ने बदलाओ देखा आजम गड़ जैसा जन पर जिसके नाम से लोग घबराते थे नाम सुनकर के लोग घबराते थे आज आजम गड़ एक्सक्रेस आइने से भी जुड़ा आजम गड़ में एयरपोर्ट भी बन रहा है और आजम गड़ में मिश्व विद्याले भी बना रहे है इस्टेट इन्ट से भी वहां मारी एक बंदी आजम कोई भाइल नहीं है कोई किसी भी प्रकार की कोई राजखता नहीं है जो पत्रों थे आज कुना उत्सों में बदल चुके हैं वयोद्या में निपउत्सों का करक्रम पुरा है कासी में देव विपावदी हो रही है प्रियागराथ फिर से अपने पुम्ब और मार्ग मेले के लिए जाना जा रहा है प्रिंदावन रंगोत्सों के लिए जाना जा रहा है यह सभी आज़न फिर से प्रादम बुमें और हरी एक इवेट उप्तर देश के लिए उत्सों में पुम्ब पुम्ब देखाई देगा एक तरफ मुक्य मद्री ने आज ये बयान दिया जातिये जनगर्णा से ही सब्ता विकास होगा जातिये जनगर्णा से भाईचारा बढ़ेगा भेदबाव खत्म करने के लिए जातिये जनगर्णा हो महंगाई और बेरोजगारी चरम सीमा पर है ये अखिले इशादव का बयान उन्होंने काई कि किसानों को सुविधा नहीं मिल रही है गेहु खरीद के लिए सरकारी इंतजामात नहीं है गेहु खरीदने का इंतजाम पुरी तरसे फेल है या आरोप हैं अखिले इशादव के हैं मैं यही कह सकता हूँ कि डर का माहूर नहो खुशियों में भेदवाब नहो राम राज यह समाजवाद तभी संबभ है जब जाती जंगरना हो जाती जंगरना होने के बाद ही सबका सास सबका विकास होगा जाती जंगरना से ही भाईचारा आएगा ये निकाय चुनाव बहुत महतपूर्ण है ये हमारे शेरों को जो कुड़ा बना दिया है ये भारती जिनता पार्टी की देन है यहाँ पर मेयर लखनौत देख लें कानपूर देख लें इलहाबाद देख लें आगरा देख लें और भी कई शेर ने जो महतपूर शेर उत्तरपदेश के हैं उनको कूला बना दिया अगर किसी ने तो भारती जिनता पार्टी ने समाजवादी पार्टी ने सभी टिकेट दे दी हैं ये छोटा चुनाव है हम कारकरताओं को निरास नहीं करना चाहते हैं बड़े चुनाव में हमारा गड़वन्दर है छोटे चुनाव में हमने का नकाय गड़ताओं को निरास नहीं करेंगे कि डर का माहू नहो खुशियों में भेदवाब नहो और जो हमारे सामने बड़ी बड़ी समस्यां खड़ी है आज चरम सीमा पर महंगाई है चरम सीमा पर ब्रोजगारी है और किसान को जो सिविधा मिलनी चाहिए थी अभी गैउं की फसल थी क्या सरकार ने वो इंतिसाम किये थे कि किसानों का गैउं खंड़ा जाए चलिए अब आगे बढ़ते हैं इटावा में नायब तैसिलदार की जिगा पत्नी ने उनकी समस्यां सुनी है लोगों की नायब तैसिलदार की कुरसी पर बैट कर समस्यां सुनने का अरोप है नायब तैसिलदार की पत्नी पर नायब तैसिल्दार संदीप सिंग की पत्नी का वीडियो भी वारल हो गया है जमीनी मामलों की सुनवाई करती कैमरे में कैद हो गई है नायब तैसिल्दार की पत्नी अब SDM ने इस मामले की जांच के लिए कमिटी बना दी और जांच रिपोर्ट आने के बाद SDM ने कारवाई की बात करी ABP गंगा इस वारल वीडियो की कुष्टी नहीं करता है लेकिन ये वीडियो वारल है और ये बताया जो रहा है नायब तैसिल्दार की पत्नी का जिने आप कुर्सी पर बैठा हुआ देख सकते हैं और आरोप ये लग रहा है कि उन्होंने बैठ कर वाँ पर जमिनी मामलों के सुनवाई किये अब तैसिल्दार के ओपिस में कोई महिला उनकी चेयर पर बैठी है उनकी कुष्टी पर बैठी है तो क्योंकि शिकायत हुई है और इस प्रक्रण में जांच कराई जा रही है जिसमें जांच अदिकाई है तैसिल्दार सब्दर इटाबब वाविवत किया गया है उनकी दोरा जांच जो भी जांच रिपोर्ट की जियाएगी उसके तैसिल्दार सब्सक्राण में जांच करने वाला फर्जी मेजर गिरफतार कर लिया गया है आरूपी के पास से सेना की वर्दी, कई दस्ता वेज और फर्जी आईकार्ट भी मिले है आग्निवीर परिक्षा में पास कराने के नाम पर ठगी का आरूप है हर्याना के अब्दुल्लापुर पिंजौर का रहने वाला है आरूप आग्निवीर परिक्षा में पास कराने को लेकर ठगी का आरूप है इस फर्जी मेजर बने के रहने वाला है पकड़ा के आरोपी आगनेवीर परिक्षा में पास कराने के नाम पर ठगी करने का आरोप है फर्जी मेजर बनकर ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी